Welcome back to my YouTube channel study math ninety one में। तो कैसे हैं आप लोग? क्लासें आपको कैसी लग रही हैं? मैथ की क्लास आज भी आई है और कल भी आई थी, दोनों क्लासें मैथ आप लोगों की डिमांड थी, सर मैथ बताइए मैथ बताइए। तो मैथ पे ज़्यादा दोस्त फोकस ना दो, समय कम है इस वक्त, आपको रीजनिंग, हिंदी और जीएस पे फोकस देना है। जीएस को सिर्फ ज़्यादा फोकस देना भी नहीं, बस जीएस को सिर्फ देखना है। जब भी आपको खाली समय, बिल्कुल फ्री समय मिले या रात में जब भी आप सोने से पहले दो चार क्लासें जरूर ले लिया करो। ऐसा नहीं है कि मेरी क्लास लेना जरूरी है, देखो मेरी क्लास तो आप लोगों को इंपॉर्ट मिली मिली रही है इंपॉर्टेंट, बाकी और भी कहीं से भी आप पढ़ सकते हो। रात में सोने से पहले तीन चार क्लासें जीएस की देख लिया करो, पूरे दिन आपको सिर्फ रीजनिंग लगानी है और हिंदी पढ़नी है, बाकी समय में आपको सिर्फ जीएस को फोकस देना है, ठीक है। तो हिंदी और क्या नाम रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मैथ में देखो समय कम है तो ज़्यादा पढ़ना भी अच्छा नहीं है। मैथ में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक बहुत सरल हैं, ईजी हैं, जो आ सकते हैं, कठिन क्वेश्चन ईजी बन सकते हैं, वो चीज़ मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर सकता हूँ, ट्रिक बताता हूँ ताकि परीक्षा में आप उन क्वेश्चनों को कर सको। तो आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो है हिंदी के आपके पच्चीस क्वेश्चन। इनमें से आपको बताना है आपके कितने सही गए हैं और जिसका भी आंसर आपको पता है तो कमेंट में पिन जरूर करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपको, रात में घूमने वाले के लिए एक शब्द क्या है? रात में जो घूमता है उसे क्या कहते हैं, एक शब्द में बताओ। जो रात में घूमता है, रात में घूमने वाले को क्या कहते हैं, जल्दी से बताओ। अगर आपको इसका आंसर पता हो तो जल्दी से बताइए। अगर आप मेरे Telegram चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से Telegram चैनल पर जुड़ जाइए। देखिए ये लिखा है Telegram Sumit U P P अठहत्तर उनतालीस उनतालीस पचपन बीस, ये मेरा मोबाइल नंबर है। इस पर व्हाट्सअप था लेकिन व्हाट्सअप बंद हो गया है टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, लॉगिन हो ही नहीं रहा है। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को बताया कि आप इंस्टाग्राम वो क्या नाम Telegram पे ज्वाइन हो जाओ। डेली डेली वहाँ प्रैक्टिस सेट आता है, जिसके पास प्रैक्टिस सेट नहीं पहुँच रहा वो जाके Telegram ज्वाइन कर ले जल्दी से, डेली प्रैक्टिस सेट लगाए, उसमें से आप बताए डेली आंसर की भी उसकी पहुँच जाती है। तो आप अपनी तैयारी को जाँच लें, यही मौका है, वरना फिर बाद में पछताएंगे जब पेपर आपके सामने होगा, फिर आप उसमें से गलती करेंगे तो फिर आपको समझ में, इसमें जो गलती हो रही है वो आप सुधार सकते हैं, ठीक है। चलिए आज का ज़्यादा बात ना करते हुए आज का पहला क्वेश्चन, रात में घूमने वाले को क्या कहते हैं, जिसका भी आंसर सी आ रहा है बिल्कुल सही है, निशाचर। रात में घूमने वाले को क्या कहते हैं, निशाचर कहते हैं, सी ऑप्शन, ठीक है, बन का सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मुद्रा का अनेकार्थी शब्द बताओ। मुद्रा का अनेकार्थी शब्द क्या हो सकता है, भाग, पर्वत, गोद या रूप। देखो मुद्रा का अनेकार्थी शब्द बताओ। देखो मुद्रा का एक तो आकृति भी होता है, ठीक, रुपया होता है, पैसा होता है, ये सब मुद्रा के अनेकार्थी शब्द हैं, लेकिन इसमें आकृति मतलब ऐसा कुछ दिया नहीं कि तो ऑप्शन ए जिसका भी सही आ रहा है बिल्कुल रूप, उसको मुद्रा को रूप भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो आपका क्या है, रोहन ने हॉकी खेली में कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह है। बताओ, मैंने आपको विभक्ति चिन्ह बताई थी आठ, सब कुछ हमने आपको डिटेल में पढ़ा भी दिया है। और कल की क्लास आपको वर्णमाला मिलने वाली है जिसमें हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो वर्णमाला से बनते हैं, बहुत ज़बरदस्त क्लास होगी कल की। वर्णमाला के साथ साथ आपको सकर्मक अकर्मक बताएंगे और उसके बाद क्या बोलते हैं वो, जल्दी से बताओ क्या बोलते हैं उनको, तद्भव तत्सम भी आपको पहचानना बता देंगे, जल्दी से बताओ। तीन नंबर क्वेश्चन, रोहन ने हॉकी खेली में कर्ता कारक का विभक्ति कौन है। रोहन ने हॉकी खेली कर्ता, तो मैंने आपको बताया कर्ता ने कर्म को कर्ण से द्वारा संप्रदान के लिए ये सब पढ़ाया था, तो जिसका भी आंसर बी आ रहा है बिल्कुल सही है। कर्ता का, कर्ता ने हॉकी में कर्ता कारक की विभक्ति क्या है, ने, ठीक है, तीन का बी। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, ओ सॉरी, ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार, चार क्या कह रहा है, कर्ता का क्या अर्थ होता है? बताओ कर्ता का अर्थ क्या होता है? कर्ता ने, ठीक, कर्ता का अर्थ बताओ क्या होता है। तो कर्ता का अर्थ क्या है, चार का आंसर जल्दी बताओ। कर्ता का अर्थ होता है जो काम करने वाला हो, ठीक है। तो इसमें कौन, जो कार्य करने वाला उसे कर्ता कहते हैं, जिसमें काम हो उसे नहीं, जिसका काम हो वह नहीं, जो संबंध से जुड़े नहीं, जो कार्य करे उसको हम क्या कहते हैं, कर्ता। भाई भाषण भाई पढ़ने से ही आपको समझ में आ जाए कि कर्ता किसे कहते हैं, कौन जो काम करेगा वही तो कर्ता होगा। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच, पाँच में पहुँचो। आज वर्षा होगी में कौन सा काल है? आज वर्षा होगी कौन सा काल है? आज वर्षा होगी बताओ ये कौन सा काल हो सकता है? सामान्य वर्तमान काल हो सकता है, सामान्य वर्तमान काल हो सकता है, या सामान्य भविष्य काल हो सकता है, या भूतकाल। तो जिसका भी आंसर पाँच का सी आ रहा है बिल्कुल सही है। कौन भविष्य काल हो सके, होगा होगी गी गी जहाँ पे दिख जाए <clears throat> होगा होगी तो ये भविष्य काल में जाता है, लेकिन ये सामान्य भविष्य काल है, ठीक है, पाँच का सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर, छः नंबर है निम्न में से सही सकर्मक क्रिया का उदाहरण। देखो सकर्मक अकर्मक पहचानने की ट्रिक भी बताऊंगा मैं। देखो रोना, सोना, उड़ना, उगना, हंसना, ये सब क्या होते हैं, अकर्मक क्रियाएं होती हैं। सकर्मक क्रिया कौन सी होती है? जैसे खाना, क्या खा रहा है, खाना खा रहा है, ठीक, जो चीज़ मुझे महसूस हो मतलब लगे, देखने में भी लगे, तो इसमें बताओ ऐसा कौन सा जो सकर्मक का उदाहरण है। तो जिसका भी आंसर छः का, जल्दी से बताओ छः का, जिसका भी छः का आंसर डी आ रहा है बिल्कुल सही है। सीता बीड़ा बजा रही है, तो इसमें सकर्मक क्रिया क्या है, सीता बीड़ा बजा रही है, मतलब बीड़ा बजा रही है, ठीक, क्या बजा रही है, बीड़ा को। और इसमें कशिश हंस रही है, क्या हंस रही है, कुछ उसका लग रहा है। चिड़िया उड़ रही है, क्या उड़ रही है। सूरज उग रहा है, क्या उग रहा है, मतलब। और इसमें देखो सीता बीड़ा बजा रही है, सीता क्या बजा रही है, बीड़ा बजा रही है, देखो अर्थ निकल रहा है इसका, तो वही सकर्मक जिसका कोई अर्थ निकले, ठीक। चलिए सात नंबर, सात नंबर क्वेश्चन बताओ, समग सामागी साम्र साम्राज्ञी, साम्राज्ञी का सही पुल्लिंग शब्द बताओ। साम्राज्ञी का पुल्लिंग क्या होता है? तो साम्राज्ञी का पुल्लिंग क्या था सबको पता होगा। राजा होनी, राजा का देखो राजा खुद एक पुल्लिंग है, महाराजा खुद एक पुल्लिंग है, बताओ। सम्राट भी पुल्लिंग है, बादशाह भी, सब पुल्लिंग है। देखो राजा का स्त्रीलिंग होता है, सही बताओ, जल्दी बताओ, राजा का स्त्रीलिंग क्या होता है? रानी, महाराजा का महारानी, ठीक। सो सामग्री का अर्थ साम्राज्ञी, साम्राज्ञी का अर्थ क्या होता है? इसका पुल्लिंग, ये भाई स्त्रीलिंग है उसका पुल्लिंग बताना है, तो क्या होता है जल्दी से बताओ, क्या होता है जल्दी से बताओ, क्या होता है? सम्राट, सम्राट का साम्राज्ञी स्त्रीलिंग होगा, ठीक। तो इसका भी आंसर सात का सी आ रहा है, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर, चिड़िया का बहुवचन सबको पता होगा, चिड़िया का बहुवचन बता दो जल्दी जिसको पता है। आठ नंबर चिड़िया का बहुवचन, अरे चिड़िया बस अपने आप सोचो, चिड़िया का चिड़िया, चिड़िया है, चिड़िया बताना मतलब बहुवचन बताना है, पहले से मैंने बता दी। तो जिसका भी आंसर ये है चिड़िया का, चिड़िया का चिड़िया, चिड़िया, अंक की बिंदी है देखो दिख रही है आपको, चिड़िया, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आठ का। चलिए नौ नंबर, जो वर्ड स्वर की सहायता से बोले जाएं उन्हें क्या कहते हैं? बताओ, जो वर्ड स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? जो किसी की सहायता से बोले जाते हैं उनको क्या कहते हैं? बताओ जल्दी से बताओ। मैंने आपको क्या बताया था, संधि जब पढ़ाई थी तब आपको बताया था ना, जो स्वतंत्र रूप से बोले वाले, बोले जाने वाले कौन से, तो स्वर। जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? व्यंजन कहते हैं। बी, नौ का बी। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है, व्यंजन को स्वर रहित दिखने के लिए किस चिन्ह का उपयोग किया? ये बताओ, व्यंजन को स्वर रहित मतलब व्यंजन में स्वर ना आए उसके लिए क्या चीज़ उपयोग करते हैं? जैसे मैंने लिखा माँ, माँ में उपसर्ग क्या है? माँ में देखो वो क्या ना, माँ में इसमें स्वर क्या है? माँ प्लस आ, लेकिन कब? जब इसमें ये हलंत लगा देंगे तब ये व्यंजन, अब अब ये क्या बन गया? ये स्वर रहित बन गया, क्योंकि स्वर हटा दिया इसलिए हलंत लगा दिया। तो इसका आंसर क्या होगा? सी, हलंत। हलंत हटा दोगे तो ये स्वर रहित हो जाएगा, हलंत लगा दोगे तो ये स्वर सहित हो जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह, कोई आपसे मिलने आया है, रेखांकित शब्द में आधार पर सर्वनाम का सही सर्वनाम हम आपको पढ़ा चुके हैं, आप तुरंत पहचान लेंगे। इसमें कोई, कोई मतलब कोई मिलने आया है, जल्दी बताओ कोई मिलने आया है तो मतलब हम लोगों को क्लियर नहीं मालूम कौन मिलने आया है, कोई मिलने आया है। ठीक है, संबंध हो नहीं सकता है, निजवाचक हो नहीं सकता, निजवाचक आप होता है, अनिश्चयवाचक बताओ या प्रश्नवाचक। कोई मिलने आया है, कौन मिलने आया है तो प्रश्नवाचक चिन्ह हो जाता है, लेकिन कोई मिलने आया तो हमें पता ही नहीं है तो कौन मिलने आया है, तो अनिश्चित अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ठीक है, ग्यारह का ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर। बारह नंबर, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिसौद हरिऔध की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? बताओ, अयोध्या सिंह उपाध्याय की कौन सी प्रसिद्ध रचना है? तो जिसको भी मालूम इसका आंसर मालूम तो वो जल्दी से कमेंट में पिन करे जल्दी से। बारह का अयोध्या सिंह उपाध्याय की कोई रचना मालूम है किसी को? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बारह की बी। कौन सी रचना है? प्रिय प्रिया, प्रिय प्रवास। झरना किसकी? झरना कामैनी, ये किसकी? जयशंकर प्रसाद की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा, बताओ जिसका भी आंसर जल्दी से बताओ। फणीश्वर नाथ रेणु द्वारा कौन सा उपन्यास है? तो जिसका भी आंसर इसको मालूम है तो बता दो जल्दी कौन सा है। फणीश्वर नाथ मधुशाला तो है नहीं, ये तो उनकी हरिवंश है, मुद्रारक्षक विशाखा फट मृगनयनी है नहीं। जिसका भी आंसर बी आ रहा है बिल्कुल सही भाई, मैला आंचल। मैला आंचल किसकी है? फणीश्वर नाथ की। ठीक है, किसकी है? फणीश्वर नाथ की। चलिए तेरह का बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर। चौदह नंबर देखो, इनमें से कौन सी मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है? मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है, बताइए मीराबाई, जल्दी से बताओ। मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है, जल्दी बताओ जिसका भी इसका आंसर मालूम है। क्वेश्चन नंबर चौदह का, तो भाई मीराबाई ने देखो ये सारी रचनाएं मीराबाई की हैं। राग गोविंद हो गया, गीत गोविंद हो गया, राग सोरठा हो गया, जहाँ पे आपको राग या गोविंद दिख जाए वो सब मीराबाई को होती हैं। तो इसमें ऑप्शन कौन सा है? डी। डी में ऐसी कोई रचना ही नहीं जो नहीं हो, तीनों रचनाएं हैं मीराबाई की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह, पंद्रह देखो, माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? देखो साहित्य अकादमी पुरस्कार ये हो गए, उपन्यास वगैरह ये सब आपको पढ़ के जाना है, इसमें दो तीन क्वेश्चन जरूर फंसेंगे। तो जल्दी से बताओ साहित्य माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, जल्दी से बताओ। सब क्वेश्चन फंसेंगे, इसीलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ, आप लोगों को लगता है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हेम तरंगिणी के लिए माखनलाल चतुर्वेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। देख लेना जब परीक्षा हो जाएगी उसके बाद मेरी क्लासों से एक बार मैच कराना, देखें किसके ज़्यादा फंसे हुए हैं, ठीक है। सोलह नंबर आइए, सोलह नंबर, सबने उसे बुरा कहा लेकिन वह अच्छा बना, रेखांकित शब्द में सही अव्यय का बाद सब, लेकिन देखो इसमें दिखा है सिर्फ लेकिन का, ये बताओ लेकिन का रेखांकित शब्द में अव्यय का आता है अव्यय, लेकिन ये क्या है? लेकिन ये पता क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय है ये लेकिन, ठीक। चलिए सोलह का सी, सोलह का सी, ठीक। चलिए विस्मय बोधक आप चिन्ह उसका जानते हैं, संबंध का भी जानते हैं, क्रिया विशेषण अव्यय जानते होंगे। चलिए सत्रह नंबर देखो, विद्यालय में बाएं बड़ा सा मैदान, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो रहा है, एक बार हमने शायद इसको पढ़ा भी दिया, बहुत रिपीट होता है ये क्वेश्चन, आपको याद करके जाना है इस क्वेश्चन को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? विद्यालय में बाएं बड़ा सा मैदान है, तो ये क्वेश्चन गलत, मतलब इसका सही रूप बताना शुद्ध रूप। तो विद्यालय के, विद्यालय की बाईं ओर बड़ा सा मैदान है, विद्यालय की बाईं ओर, गलत, बाईं की लिख दिया, ये गलत। चलिए नेक्स्ट देखिए, डी देखो, डी बिल्कुल मैच कर रहा है, विद्यालय के बाएं बड़ा सा मैदान है, विद्यालय के बाएं बड़ा सा मैदान है, ठीक, विद्यालय के बाएं बड़ा सा मैदान है। चलिए विद्यालय के बाईं ओर बड़ा सा मैदान, नहीं ये नहीं होगा, विद्यालय के बाएं बड़ा सा मैदान, चलिए डी हो गया। चलिए आप क्वेश्चन नंबर अठारह, जहाँ छंद में सभी चरण समान होते हैं, जहाँ छंद में सभी चरण समान होते हैं उसे क्या कहते हैं बताओ? समान, जहाँ सब सभी छंद के चरण, सभी चरण समान होते हैं, मतलब जैसे अगर यहाँ पे बारह मात्राएं तो यहाँ पे भी बारह मात्राएं, जल्दी से बताओ। सममात्रिक छंद बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? सममात्रिक छंद, सममात्रिक छंद, ठीक है, अठारह का सी। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, घाट घाट का पानी पीना, बताओ कौन है ऐसा जिसने घाट घाट का पानी पी रखा है, जल्दी से बताओ कमेंट में। उन्नीस का घाट घाट का पानी पीना, सबको पता होगा इसका आंसर। घाट घाट का पानी पियोगे तभी कुछ होगा भाई साहब इस बार, मतलब हर, हर क्लास में आपको, हर सब्जेक्ट में आपको अनुभवी होना है, तो मतलब बहुत अनुभवी, घाट घाट का पानी पीना, उन्नीस का डी।
चलिए क्वेश्चन नंबर बीस, बीस आइए जल्दी से। जहाँ किसी हानि के कारण शोक भाव उपस्थित होता है वहाँ किस भाव की उपस्थित, जहाँ पे शोक आपको दिख जाए तो शोक मतलब जहाँ शोक भाव उत्पन्न हो तो क्या कहते हैं उसको, कौन सा रस है ये, तो वह है करुण रस, ठीक है, करुण रस। बीस का डी। हास्य का हँसी, वीर का वीरता, वात्सल्य का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से निम्नलिखित निम्न में क्या परिवर्तन वाला सही विकल्प है? राधा स्कूटी चला रही है, भाववाच्य में बनाना है इसको। राधा स्कूटी चला रही है, इसको भाववाच्य में बनाओ जल्दी। राधा के द्वारा स्कूटी चलाई जाती है, ये भी इसका भाववाच्य बन सकता था, लेकिन और राधा से स्कूटी चलती है ये गलत है, राधा स्कूटी चलाई गलत है, राधा स्कूटी राधा चलाई गलत है। तो इसका आंसर क्या होता है, राधा से स्कूटी चलाई जाती है या राधा के द्वारा स्कूटी चलाई जाती है, ये ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक। इक्कीस का ए। चलिए बीस बाईस नंबर देखिए, बाईस नंबर, शरीर का समानार्थी शब्द है। जल्दी से बताइए शरीर का समानार्थी शब्द क्या है। देखो शरीर का समानार्थी एक तन भी होता है, ठीक, एक कले कलेवर भी होता है, कलेजा जैसे नहीं बोलते कलेवर, तो ऐसे याद कर लो। बिटप तो ये तो उसका हो गया पेड़ पौधे का, ठीक है। चलिए बाईस का, जिसका भी आंसर बाईस का कलेवर आ रहा है बिल्कुल सही है। चलिए तेईस नंबर, उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से नहीं बना, उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से नहीं बना। शिष्य, शिष्य धन या शेर नी, शेर धन नी इनी, ठीक, दयामय, दयाधनमय, परिचय, परिचय, परिचय यही नहीं बना डी, ठीक। परिचित होता तो हम लेको देखो परिचय धन इत कर देते तो परिचित हो जाते, लेकिन परिचय में कोई परिचय बताओ अय मिलता परिचय, परिधन चय हो सकता, परिच परिच कोई उसका अर्थ ही नहीं है, ठीक है। चलिए चौबीस का, मच्छिका का तद्भव रूप, मच्छिका का तद्भव रूप बताइए। चौबीस का मच्छिका, छी छी, मच्छिका मतलब मक्खी। चलिए चौबीस का डी। चलिए पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर संन्यासी का विपरीत अर्थ वाला शब्द। संन्यासी का विपरीत क्या होता है भाई? संन्यासी क्या चीज़, संन्यासी आदमी बन गया, कोई आदमी संन्यासी बन जाता है, उसका विपरीत क्या होगा? तो मतलब वो विपरीत का वो गृहस्थ मतलब जो घर में रहे, और जो संन्यासी हो जाए वो बाहर चला जाता है, इसका विपरीत यही हो गया, ठीक। तो आज के 25 क्वेश्चन आप लोगों को कैसे लगे? बहुत इंपॉर्टेंट हिंदी के क्वेश्चन थे। ऐसे हिंदी के क्वेश्चन मैं डेली लाता रहूँगा, हिंदी या फिर जीएस आपको डेली 10 बजे क्लास मिल जाया करेगा। अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, जिसमें आपको डेली हिंदी, रीजनिंग, मैथ और जीएस सब कुछ लगाने का मौका मिलता है। डेली एक प्रैक्टिस सेट आता है, उसमें आप अपनी तैयारी को जाँच सकते हैं, आप कितने क्वेश्चन सही कर सकते हो, कितने नंबर, जितने नंबर आपको इस प्रैक्टिस सेट में आ रहे हैं समझो उतने ही नंबर आपकी परीक्षा में आएंगे, क्योंकि ऑफलाइन वहाँ भी होता है, ऑफलाइन यहाँ भी हम करवाते हैं।
और आपको आंसर शीट भी प्रोवाइड कराते हैं तीन चार घंटे में। तो आप अपनी तैयारी को ऐसे ही जांचो, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रैक्टिस सेट मिल रहा है, इसमें भी आप अपनी तैयारी को नहीं जांच पाओगे तो कैसे जांचोगे। यही मौका है, आप सिर्फ तैयारी को जांचना है, क्या टॉपिक आपका मजबूत नहीं वही आपको पढ़ना है। और क्या ऐसी चीज़ है जो मैंने अभी तक आप लोगों को नहीं पढ़ाई, वो चीज़ मैं आपको पढ़ाऊंगा और ट्रिक से पढ़ाऊंगा। आप कमेंट में बता दीजिए आपको क्या पढ़ना है, आपका क्या सिलेबस में अभी छूटा हुआ है जो मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया। उसके बाद फिर आपको सिर्फ एक तारीख के बाद सिर्फ डेली प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, उसी का सोल्यूशन दूंगा, डेली प्रैक्टिस सेट कराऊंगा। इतनी तैयारी आपकी मजबूत करा देंगे जब तक आपका पेपर होगा तो आप आसानी से कम से कम एट्टी परसेंट पेपर कर पाएंगे। इस अठारह दिन में, एक तारीख के बाद जो अठारह दिन बचते हैं इसमें आपकी तैयारी इतनी मजबूत करानी है। डेली प्रैक्टिस है, डेली एक नहीं दो दो, आपसे लाइव भी करवाया करूँगा, डायरेक्ट लाइव पे भी, लेकिन आपकी तैयारी मजबूत कराना है। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, आपको क्या अभी तक मैंने नहीं पढ़ाया जो आपको पढ़ना है वो भी ट्रिक से, ताकि आप कम समय में आप उस चीज़ को याद रखें और पेपर में वैसा सेम सेम कर सकें। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी। जय हिंद जय भारत, बने रहिए हमारे साथ। कल एक और बेहतरीन क्लास आने वाली है, उसके लिए आप तैयार रहिए। हिंदी वर्णमाला क्लास बहुत ही बेहतरीन गजब की क्लास होगी। ठीक है, जय हिंद जय भारत, गुड नाइट सभी को। आराम से पढ़ के सो जाओ अब क्लास लेने के बाद, चाहे तो अपनी कोई भी और जीएस की क्लास लेते रहिए। देखो अभी सो जाओगे तो बाद में बहुत पछतावा होगा, तो अभी जितना पढ़ लोगे बाद में आराम से पढ़ के चैन से सोना, बस इंतजार करना कब फाइनल मेरिट में आपका नाम आ जाए। ठीक, चलिए ठीक है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, कल प्रैक्टिस सेट फिर से आएगा।